हमारे साथ जूरे रहने के लिए ग्यान ट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना मत भूलिए क्या आप भी अपने Facebook पेज को प्रमोट करना चाहते हैं क्या आप जाना चाहते हैं कि हम अपने Facebook पेज को प्रमोट कैसे कर सकते हैं तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए Hello, Namaste, मेरा नाम है Sunoj तो चलिए इसे देखने के लिए चलते हम अपने फोन पे So, यहाँ पे अब हम अपने फोन पे हैं और यहाँ पे हम देखने वाले हैं कि हम अपने Facebook पेज को कैसे प्रमोट कर सकते हैं उसे कैसे हम प्रमोशन कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले आपको अपने Facebook अकाउंट पे आ जाना है सबसे पहले आप अपने mobile में Facebook application कोपेंग कर लीजिए. और यहां पे सबसे पहले आपको अपने पेज पे जाना है. इसके लिए आपको इधर three line पे क्लिक करना है. उसके बाद यहां पे आपको pages पे क्लिक करना है. या उपर में भी आपको page दिखाई दे देगा. उसके बाद आपको जो भी page promote करना है उसे आपको select कर लेना है और अब यह इस तरह से खुली गया है थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा promote यहाँ पे आपको click करना है उसके बाद नीचे promote your page पे click करना है अब यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से आपके सामने खुल जाएगा page अब यहाँ पे आप customize कर सकते हैं कि आपका जो add है वो किस तरह से सो होगा और किन-किन लोगों के बीच सो होगा यहाँ पे people दिया हुआ है यहाँ से आप age select कर सकते हैं लेकिन इसका जो default age है वह हम रहने देते हैं नीचे आते हैं यहाँ पे आ आप जो add है वो run करना चाहते हैं मतलब add लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से select कर सकते हैं बढ़ा घट आ सकते हैं नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको सारे details देखेंगे कि आपको कितना पैसा लग रहा है जो date आप select करेंगे उसके हिसाब से उसके बाद आपको promote page पे click क करना है उसके बाद यहाँ पे आपको payment करने के लिए बोला जाएगा जो भी amount आपने वहाँ पे डाला है मतलब आप जो भी add करना चाहते हैं फिलहाल वो यहाँ पे आप enter कर देंगे जैसे में 500 एंटर करता हूं UPI दिया हुआ है payment method में उसके बाद next पे click करेंगे और अब इस क्या होगा कि आपका जो add है वो schedule हो जाएगा run के लिए चलिए आपको एक minute के लिए देखाते हैं जैसे यहाँ पे under review लिखा हुआ आ जाता है और थोरे दिर के बाद यहाँ पे यह जो add है वो active हो जाता है अब जैसी आपका add active होगा उसके बाद आप analytics चेक कर सकते हैं जैसे म जो page है वो पहुच रहा है engagement क्या है कितने लोग उस पे click कर रहे हैं उसके बाद आपका कितना पैसा यहाँ पे लग रहा है सारे details यहाँ से आप देख सकते हैं और इस तरह से आप अपने page promotion को manage कर सकते हैं तो इसी तरह से आप अपनी Facebook page को promote कर सकते हैं